Hello friends, welcome to my channel Stories Of India और मैं हूँ प्रीति। आज मैं आप लोगों के पास आ गई हूँ एक नए टॉपिक के साथ। तो आज मैं जो टॉपिक पे बोलने वाली हूँ वो है Namdapha National Park के ऊपर। इंडिया में टोटल 106 नेशनल पार्क है, उनमें से Namdapha National Park fourth position में आता है। तो ये जो Namdapha National Park है इसके बारे में आज मैं आप लोगों को डिटेल्स में बताऊंगी, किस पार्क में क्या-क्या है, क्या-क्या नहीं है, तो आप कैसे जा सकते हो और वहाँ पे जाकर कहाँ स्टे कर सकते हो, क्या खाना खा सकते हो, इन सब के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं ये Namdapha National Park के बारे में। नॉर्थ ईस्ट इंडिया में ना, जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया के जो अरुणाचल प्रदेश है वहाँ के चांगलांग डिस्ट्रिक्ट में ये Namdapha National Park है। ये नेशनल पार्क 1983 में स्थित किया गया था और ये जो पार्क है ना, यह ये एक्चुअली 1972 में इसको वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी डिक्लेयर किया गया था, लेकिन 1983 में इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया है। और उसी साल मतलब 1983 में प्रोजेक्ट टाइगर स्कीम के अंदर इसको टाइगर रिजर्व भी अनाउंस किया गया है। एक्चुअली जो नामदफा, ये जो नाम है ना, ये सिंगफो के दो वर्ड से मिला के बनाया गया है। सिंगफो मतलब असम में, असम में और अरुणाचल प्रदेश में एक जाति के लोग रहते हैं, उन लोगों कह, उन लोगों को कहते हैं सिंगफो, और उन लोग, वो लोग जो भाषा बोलते हैं उसको सिंगफो भाषा बोलते हैं। तो सिंगफो भाषा के दो वर्ड मिला के नामदफा नाम रखा गया है। नाम, नाम मतलब पानी और दफा मतलब उत्पत्ति। नामदफा पानी से उत्पत्ति। एक्चुअली जो नामदफा है ना, ये एक्चुअली एक रिवर है और वो दफा बाम ग्लेशियर से उत्पत्ति हो, हुआ है उसका, और ये आके नोहा डिहिंग रिवर से मिल गया है। तो इसी के नाम के अनुसार ये Namdapha National Park का नाम हुआ है नामदफा। और नामदफा पार्क के अंदर से ये नोहा डिहिंग रिवर जो है वो नदी अंदर से ही जाता है, ईस्ट से वेस्ट की तरफ। तो एक्चुअली क्या हुआ, ये जो नामदफा जो नेशनल पार्क है ना, वो मिशमी हिल्स के दफा बाम रेंज और पटकाई रेंज के बीच में है। और जो ये जो रिवर है ना, मतलब जो नोहा डिहिंग रिवर जो पार्क के अंदर से गया है, वो river actually Indo Myanmar border में है।
और नामदफा रिवर की एक और बात है मतलब ये जो नेशनल पार्क है, ये दिसंबर से मार्च मार्च महीने तक यहाँ पे बर्फ़ से घिरा हुआ रहता है। पूरा स्नोफॉल होता है और स्नो से पूरा कवर रहता है मतलब बर्फ़ से कवर रहता है। और वैसे आप जा सकते हो, यहाँ का टेम्परेचर उस टाइम पे बहुत अच्छा रहता है तो वहाँ पे आप लोग जा, कब मतलब यहाँ का जो टेम्परेचर रहता है ना, नवंबर से फरवरी तक तो ये 25 डिग्री से 8 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। तो ये जाने के लिए अच्छा टाइम है। और ये जो पार्क है ना, यहाँ पे ना बैम्बू के जो ट्रीज होते हैं, बहुत ट्रीज है मतलब बैम्बू के एक्सटेंसिव फॉरेस्ट है Namdapha National Park में, बैम्बू फॉरेस्ट है। तो यहाँ पे बैम्बू बहुत ज़्यादा होता है और यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा फ्लोरस एंड फॉनस मिलते हैं। मतलब यहाँ पे थाउजेंड से भी ज़्यादा फ्लोरास मिलेंगे और ऑलमोस्ट फोर्टीन हंड्रेड आपको फौना मिलेंगे। फ्लोरा मतलब जो प्लांट्स उसी जगह पे कुछ कुछ अलग अलग लोकेशंस में, कुछ रीजन में स्पेसिफिकली उसी रीजन में मिलता है, उसको फ्लोरास बोलते हैं। और फौनास भी कुछ मैमल्स है जो उसी एरिया में मिलते हैं, कुछ प्राणी वहाँ पे मिलते हैं, उसी प्राणियों को मैम आप फौना बोलते हैं। तो यहाँ पे जो फ्लोरास मिलते हैं वो ज़्यादातर रैफ्लेशिया जा, जाति के होते हैं। और जो फौनास है ना उसमें सबसे ज़्यादा जो फेमस है वो है नामदफा फ्लाइंग स्क्विरल। ये सिर्फ नामदफा में ही मिलता है। मतलब जो ऐसा एक गिलहरी और स्क्विरल, अब जो भी बोलो, जो उड़ सकता है, तो ये सिर्फ Namdapha National Park में मिलता है। ये ओनली एक फॉरेस्ट पार्क है जहाँ पे चार टाइप के पैंथरिन के प्रजाति रहते हैं, एक साथ मिलेंगे आप लोगों को। वो है leopard, leopard, snow leopard, tiger and clouded leopard. तो ये चार टाइप के जो पैंथरिन्स है वो एकमात्र Namdapha National Park में आप लोगों को मिलेंगे। इसके अलावा भी यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स है, बहुत सारी रेयर जाति के एनिमल्स आप लोगों को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे एक और एनिमल बहुत फेमस है, वो है रेड पांडा। रेड पांडा तो आपको सिर्फ यहीं पे मिलेंगे। और यहाँ पे ऑलमोस्ट 425 प्रजाति के पंछी मिलेंगे आपको। यहाँ पे बहुत रेयर टाइप के पंछी आप लोगों को दिखेंगे। और यहाँ पे बहुत सारे बटरफ्लाइज एंड मॉथ्स के भी आप लोगों को वैरायटीज देखने को मिलेंगे। और इस नेशनल पार्क में एक जाति है, उनको बोलते हैं लीसू। तो ये लोग वहीं पे रहते हैं। वो एक्चुअली ये पार्क के ना ईस्टर्न साइड में नेशनल जो इंडिया म्यांमार के नेशनल बॉर्डर है वहाँ पे रहते हैं। और इस पार्क में और तीन जाति के लोग आपको मिलेंगे, वो है चकमा, टैंगसा एंड सिंगफो। सिंगफो के बारे में तो मैंने आपको पहले ही बताया है। तो चार जाति है। तो यही चार जाति नामदफा में आप लोगों को मिलेंगे, लीसू, चकमा, टैंगसा एंड सिंगफो। तो आप कह सकते हैं कि ये पार्क फुल ऑफ बायोडाइवर्सिटी है और यहाँ पे जो एनिमल है ना, उनके लिए तो ये नेशनल पार्क एकदम स्वर्ग जैसा है। तो ये पार्क ना हिमालय के ईस्टर्न, लोअर ईस्टर्न बेल्ट में है, तो इसलिए ना इसका व्यू भी बहुत अच्छा है। मतलब जितने भी सारे चूड़ाए वगैरह आपको दिखेंगे, वो बहुत सारे चूड़ाए का पास में जितने भी हैं वो सब वहाँ से दिखते हैं। तो अगर आप ट्रैकिंग पे जा रहे हो, फॉरेस्ट ट्रैकिंग, हाइकिंग और कुछ रिलैक्सेशन के लिए, तो बहुत अच्छी जगह है, एकदम परफेक्ट प्लेस है। तो यहाँ पे आप विंटर में जा सकते हो, अच्छा टाइम है, मैंने पहले ही बताया है, विंटर इज़ वेरी गुड। और अगर आप वहाँ पे जाके को रहना चाहते हो ना Namdapha National Park में, या तो आप सर्किट हाउस में रह सकते हो या फिर देवान फॉरेस्ट रेस्ट हाउस है, वहाँ पे आप लोग रह सकते हो। रूम आपको इतने इजीली अवेलेबल नहीं होता है, आपको पहले से बुकिंग करना होता है। तो आप लोग पहले से बुकिंग करके जाओ, फिर आपको वहाँ पे रूम मिलेगा, या फिर आप लोग बाहर वहाँ पे कैंप लगा के भी खुली आसमां के नीचे तारे देखते हुए भी रह सकते हो। तो यार पार्क के बाहर अगर आप कहीं रहना चाहते हो तो नामचिक में गेस्ट हाउस है, वहाँ पे रह सकते हो, या फिर मियाओ में गवर्नमेंट लॉज है, आप लोग वहाँ पे भी रह सकते हो। और वहाँ पे जाने के बाद ना एक और एक्टिविटी है, आप लोग वो कर सकते हो, थ्रिलिंग एक्सपीरियंस हो सकता है, आप हाथी की सवारी। तो वहाँ पे बहुत सारे लोग जाते हैं, हाथी की सफारी सवारी करते हैं और वहाँ पे पूरा पार्क एक्सप्लोर करते हैं। इस पार्क में एक म्यूज़ियम है जिसका नाम है मियाओ म्यूज़ियम, जहाँ पे अगर आप जाओ तो आपको जो एनिमल की जो प्रजाति है, जेन्युइन एनिमल प्रजाति आप लोगों को दिखने को मिलेंगे और वहाँ पे जो विलेजर्स हैं उन लोगों की लाइफस्टाइल के बारे में भी आपको जानने को मिलेगा। लेकिन इस फॉरेस्ट में ना एक प्रॉब्लम है, यहाँ पे फूड ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, फूड ऑप्शन उतना कुछ नहीं है। तो अगर आप जा रहे हो तो या तो आप एक काम कर सकते हो, क्लोज में जो चैंगलैंग डिस्ट्रिक्ट में जो क्लोजेस्ट प्लेस है वहाँ पे जाके आप थोड़ा सा कुछ लोकल क्विजिन खा सकते हो, या फिर आप कुछ स्नैक्स या फ्रूट्स आपके साथ पैकेज पैक करके लेके जाओ। और अगर आप सर्किट हाउस या फॉरेस्ट रेंट हाउस में, रेस्ट हाउस में रह रहे हो ना, तो वहाँ पे आप वहाँ के जो स्टाफ है उनको थोड़ा सा मील्स रिक्वेस्ट कर सकते हो, वो लोग आपके लिए मील्स वगैरह अरेंज करके देंगे। ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है, लेकिन फिर भी अपना फूड अपने साथ लेके जाना अच्छा होता है, क्योंकि फॉरेस्ट में उतना कुछ नहीं मिलता है।
तो अब अगर आप जाना चाहते हो तो आप घूम के आओ, लेकिन अगर जाना चाहते हो तो आप कैसे जाओगे, तो वो रूट भी मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप बाई एयर जा रहे हो ना तो वहाँ का नियरेस्ट जो एयरपोर्ट है वो है डिब्रूगढ़ एयरपोर्ट। तो डिब्रूगढ़ से Namdapha national park 182 kilometre है। तो आप एक या तो कैब हायर कर सकते हो या फिर स्टेट बस लेके जा सकते हो। और अगर आप ट्रेन से जा रहे हो तो नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है तिनसुकिया, वहाँ से Namdapha national park 141 kilometre है। तो आप स्टेशन उतर उतर के वहाँ से भी कैब हायर कर सकते हो या फिर स्टेट ट्रांसपोर्ट बस में जा सकते हो। और अगर आप बाई रोड जाना चाहते हो, मेजर सिटी से बहुत अच्छी तरह से कनेक्टेड है, आप से जा सकते हो। या फिर A P S R T C या फिर असम स्टेट बस है जो कि ना डेली मॉर्निंग को और इवनिंग को, मॉर्निंग को जाते हैं वहाँ पे नामदफा में और इवनिंग को लौट के आते हैं। तो आप उसके हेल्प भी ले सकते हो। ये नॉर्मली डिब्रूगढ़, तेजपुर, तिनसुकिया, चैंगलंग एंड मार्गरीटा, इन इन जगहों से ये जो आपको स्टे असम स्टेट बस और A P S R T C मिल जाएगा। या फिर वहाँ पे टाटा सुमो रेंट में मिलता है। आप लोग चाहो तो एक टाटा सुमो रेंट पे लेके भी आप लोग नामदफा तक जा सकते हो। तो ये तो थी Namdapha National Park के बारे में। तो अगर आप कभी जाना चाहते हो तो जाओ, घूम के आओ। मैंने आप लोगों को बहुत सी डिटेल्स दे दी है। और तो आज के लिए बस इतना ही। तो चलिए मिलते हैं मेरे अगले टॉपिक के कभी कोई और टॉपिक को लेके। तो आज के लिए थैंक यू।